नमस्कार दोस्तों, सुवावत है आपका हमारे चैनल Learn and Grow में आज हम बात करेंगे angular acceleration of the driven shaft के बारे में जो angular acceleration है driven shaft की हम कैसे निकाल सकते हैं तो यह formula हम पहरे discuss कर चुके हैं जो omega 1 by omega आता था omega 1 क्या है? angular velocity of the driven shaft omega क्या है? angular velocity of the driven shaft तो यह formula हमने निकाला था अब यहाँ पर हमें driven shaft की निकाल दी है angular acceleration तो हमने omega 1 निकाल लिया यहाँ से तो omega 1 को आप क्या लिख सकते हैं? यहाँ omega cos alpha और यह जो टर्म है इसको उपर आप ले जा सकते हैं 1 minus cos square theta dot sin square alpha और इसके उपर यहाँ पर minus 1 लगा देंगे क्यों क्योंकि यह नीचे है तो इसको हम उपर लेके गए हैं तो minus 1 हमने लगा दिया अब जो यह पूरी equation है इसको हम differentiate करेंगे तो angular acceleration हमारे पास क्या आएगा? d omega 1 by dt तो यही होता है angular acceleration आएगा with respect to time जो है angular velocity को हम differentiate कर देंगे d omega 1 by dt तो यहाँ पर जो आपके वास value आएगी तो omega cos alpha इसको आप बाहर ले लीजिएगा और यहाँ पर आजाएगा minus 1 यह minus 1 है तो यह आगे आजाएगा minus 1 और यहाँ पर अंदर क्या है? 1 minus cos square theta dot sin square alpha यही है इस bracket के अंदर और यहाँ पर minus 2 हो जाएगा यह minus 1 आगे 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 और यहाँ में minus 2 हो गया यह पूरा इसके अंदर आगे उसके बाद into जो हमारा यह था cos square theta तो यहाँ पर क्या आजाएगा? 2 cos theta sin theta और इसके साथ क्या था? sin square alpha तो differentiate आप कर सकते हैं differentiate करके यह आपके पास आएगा और यह पूरे के बाहर क्या आजाएगा? d theta y dt यह आजाएगा तो यह आपका आगे है उसके बाद देखिए यहाँ पे जब आप इसको solve करेंगे अब यहाँ पे जो हमारा 2 cos theta sin theta है वो किसके बराबर होता है? trigonometry formula है sin 2 theta के बराबर होता है और जो यह d theta y dt इसके बराबर होता है इसको हम omega के बराबर हम जानते हैं यह formula है तो यह सारी चीज़े put करके और यह multiply करके आपके पास क्या आजाएगा? minus omega square cos alpha क्योंकि यह omega है यह omega omega square cos alpha यह आगया into यह आगया sin 2 theta यह आपके पास है और dot sin square alpha यह आगया आपके पास यह minus 2 है तो इसको हम नीचे ले जाएगे अब इसके यह minus 2 है नीचे आगया तो यहाँ पर क्या गया? 1 minus cos square theta dot sin square alpha और bracket में उपर minus 2 था तो नीचे square हो जाएगा तो इस तरह से देखिए जो आप angular acceleration है असाली से इस formula से निकाल सकते हैं यहाँ पर जो negative sign है इसका हमेशा यह मतलब नहीं होगा कि retardation ही होगी angular acceleration है वो positive भी हो सकती है negative भी हो सकती है depend करेगी sign to theta की value के ऊपर इसकी अंदर हम देख सकते है जो one complete revolution होगा तो driven shaft का है जब driven को गुमाएगी तो driven shaft का one complete revolution होगा तो angular acceleration जो होगा उसका increase भी होगा यानि इंक्रीज इन स्पीड भी होगा तो और decrease यानि कि हम कह सकते हैं increase होगा या decrease होगा या retardation होगा decrease in speed के कारण इसके तो कुछ भी हो सकता है तो angular acceleration of driven shaft आप इस तरह से निकाल सकते हैं तो thank you वीडियो देखने के लिए और ज़्यादा प्रेटिड वीडियो के लिए आप हमारे चैनल Learn and Grow पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं Thank you